हाय एवरीवन, आज इस ट्यूटोरियल में हम रेजर टूल के बारे में जानेंगे और साथ ही ट्रैक को लॉक करना सीखेंगे। तो पहले हम यहाँ पर जो है एक बार इस वीडियो को प्ले करते हैं। अब जैसे कि हम यहाँ पर इस वाली क्लिप को यहाँ से रिमूव करना चाहते हैं तो सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे इसे सेलेक्ट करने के लिए और कीबोर्ड से डिलीट की को प्रेस कर देंगे। तो अब आप यहाँ पर देखेंगे कि क्लिप यहाँ से डिलीट हो गई है, लेकिन आप यहाँ पर ध्यान देंगे कि इसने यहाँ पर जो है गैप क्रिएट कर दिया है। अगर आप यहाँ पर चाहते हैं कि पर्टिकुलर क्लिप डिलीट भी हो जाए और साथ ही गैप भी फिल हो जाए, तो पहले हम यहाँ पर जो है एक बार कंट्रोल जेड की प्रेस करते हैं अंडू करने के लिए और यहाँ से हम क्लिप को सेलेक्ट करते हैं। आप चाहें तो आप सिंगल या मल्टीपल क्लिप्स को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब जैसे कि हम यहाँ पर चाहते हैं कि ये क्लिप्स यहाँ से डिलीट भी हो जाएं और गैप भी फिल हो जाए, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, सिंपली कीबोर्ड से ऑल्ट के साथ बैक स्पेस की प्रेस कर देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर वो क्लिप्स डिलीट हो गई हैं और गैप भी यहाँ पर फिल हो गया है। तो हम यहाँ पर जो है फिर से कंट्रोल जेड प्रेस करते हैं अंडू करने के लिए। अब इसके बाद आइए हम यहाँ पर रेजर टूल का यूज करते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पर टूल बॉक्स में आएंगे और यहाँ से रेजर टूल पर क्लिक कर देंगे और आप देख सकते हैं इसकी शॉर्टकट है सी, इस पर क्लिक करते हैं। अब आप यहाँ पर अपनी क्लिप पर वहां पर क्लिक करेंगे जहां से आप उसे डिलीट करना चाहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, जैसे हम इसे क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि ये जो है टू पार्ट्स में डिवाइड हो गया है। हम यहाँ पर जो है we press करेंगे सिलेक्शन टूल को सेलेक्ट करने के लिए और अब हम यहाँ पर जो है इसे सेलेक्ट करेंगे और डिलीट कर देंगे। तो हम यहाँ पर जो है कंट्रोल जेड प्रेस करते हैं अंडू करने के लिए। फिर से हम यहाँ पर कंट्रोल जेड करेंगे। अभी जैसे कि आपने यहाँ पर देखा कि जैसे ही हमने क्लिप पर क्लिक किया रेजर टूल की हेल्प से इसने जो है उस क्लिप को ब्रेक कर दिया। लेकिन अगर अब आप यहाँ पर चाहते हैं कि क्लिप के साथ साथ ये ट्रैक को भी ब्रेक कर दे, तो उसके लिए फिर से आप यहाँ पर रेजर टूल को सेलेक्ट करेंगे और अब आप यहाँ पर जो है शिफ्ट की को होल्ड करेंगे। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें यहाँ पर डबल रेजर डिस्प्ले हो रहे हैं और अब आप इसको जहां से भी डिलीट करना चाहते हैं, लाइक हम यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं और अब हम यहाँ पर शिफ्ट की को रिलीज करते हैं। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसने यहाँ पर अब इस पूरे ट्रैक को यहाँ पर ब्रेक कर दिया है। आप देख सकते हैं ऊपर से नीचे तक इसने यहाँ पर इसको ब्रेक कर दिया है। तो हम यहाँ पर इसे अंडू करते हैं और साथ ही हम we press करते हैं सिलेक्शन टूल के लिए। अब इसके बाद आइए हम यहाँ पर ये जानते हैं कि किस तरह से आप ऑडियो और वीडियो को सेपरेट कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास यहाँ पर ऑडियो और वीडियो है, जिसमें से हम ऑडियो और वीडियो को सेपरेट करना चाहते हैं। अब जैसे कि अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि ये वीडियो के साथ ऑडियो को भी सेलेक्ट कर लेता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। हम एक बार यहाँ पर प्लस की प्रेस करते हैं जूम करने के लिए।
लेकिन अगर आप यहाँ पर चाहते हैं कि आप इंडिविजुअली ऑडियो या वीडियो को सेलेक्ट कर सकें तो उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ से लिंक्ड सिलेक्शन को डीसेलेक्ट कर देंगे। अभी आप देख सकते हैं कि जो लिंक्ड सिलेक्शन है वो सेलेक्टेड है, इसलिए जब हम यहाँ पर इस पर क्लिक करते हैं तो ये वीडियो के साथ ऑडियो को भी सेलेक्ट कर लेता है, मतलब उस वीडियो के साथ जो भी एसोसिएटेड ऑडियो होती है ये उसे भी सेलेक्ट कर लेता है। लेकिन अगर आप इसको डीसेलेक्ट कर देते हैं तो अब आप यहाँ पर जो है इंडिविजुअली वीडियो या ऑडियो को सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पर चाहते हैं कि लिंक्ड सिलेक्शन वाला ऑप्शन जो है वो सेलेक्टेड रहे, लेकिन फिर भी आप ऑडियो या वीडियो को इंडिविजुअली सेलेक्ट कर सकें, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, आप कीबोर्ड से ऑल्ट की को होल्ड करेंगे और क्लिक करेंगे। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आप यहाँ पर अब इंडिविजुअली ऑडियो या वीडियो को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा जो लिंक्ड सिलेक्शन वाला ऑप्शन है वो सेलेक्टेड है, लेकिन अगर आप यहाँ पर चाहते हैं कि लिंक्ड सिलेक्शन वाला ऑप्शन जो है वो सेलेक्टेड रहे और फिर भी हम ऑडियो और वीडियो को इंडिविजुअली सेलेक्ट कर सकें, तो उसके लिए आप सिंपली कीबोर्ड से ऑल्ट की को होल्ड करेंगे और क्लिक करेंगे। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अब हम यहाँ पर इंडिविजुअली ऑडियो या वीडियो को सेलेक्ट कर पा रहे हैं। इसके बाद आइए हम यहाँ पर ट्रैक को लॉक करना सीखते हैं। हम यहाँ से सेकंड वाले सीक्वेंस को यहाँ पर अपनी टाइमलाइन में लोड करते हैं। अभी जैसे कि आप देखेंगे कि जो V4 वाला ट्रैक है उस पर हमने टाइटल को ऐड किया हुआ है। अब जैसे कि अगर आप यहाँ से टाइटल को हाइड करना चाहते हैं तो उसके लिए सिंपली आप यहाँ पर इस आई के आइकन पर क्लिक कर देंगे तो टाइटल जो है वो हाइड हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर। अगर फिर से आप इसे अनहाइड करना चाहते हैं, अगेन आप इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद अगर आप यहाँ पर V2 track पर आते हैं तो आप देखेंगे कि इस ट्रैक पर हमने यहाँ पर जो है इस बुक कीपर को ऐड किया हुआ है। अगर आप इसे हाइड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर V2 track से इस आइकन पर क्लिक कर देंगे, आई के आइकन पर, तो ये हाइड हो जाएगा। अगर फिर से क्लिक करते हैं तो ये अनहाइड हो जाएगा। इसके बाद अगर आप यहाँ पर अपने ऑडियो ट्रैक को म्यूट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इस एम पर क्लिक कर देंगे तो ये ऑडियो ट्रैक को म्यूट कर देगा। आप देख सकते हैं ये हाईलाइट हो गया है, that means कि ये जो ट्रैक है ये म्यूट हो गया है। अगर आप इसे फिर से अनम्यूट करना चाहते हैं, अगेन आप इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको लॉक के आइकन्स दिए हुए हैं। कई बार क्या होता है कि गलती से कोई क्लिप यहाँ से आपसे डिलीट हो जाती है या उसकी पोजीशन यहाँ पर चेंज हो जाती है। अगर आप इन मिस्टेक से बचना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, सिंपली उस पर्टिकुलर ट्रैक को यहाँ से इस लॉक के आइकन पर क्लिक करके लॉक कर देंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको ये हैचेस डिस्प्ले होंगे। That means कि ये जो ट्रैक है ये लॉक हो गया है। अब लॉक होने के बाद ना तो आप इसको यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, ना ही आप इसकी पोजीशन को यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर फिर से इस आइकन पर क्लिक करते हैं इसे अनलॉक करने के लिए। तो इस तरह से फ्रेंड्स अपने आज के इस ट्यूटोरियल में हमने रेजर टूल के बारे में जाना और साथ ही हमने ट्रैक को लॉक करना सीखा। Thank you.